पूरे देश में रोश फैल गया है कल से पीजेपी जो है वो देश में टिक्टेटर्शिप लाना चाहती है यह नहीं चाहते अगर दिल्ली में सरकार नहीं बनी तो दिल्ली में सरकार की चलने नहीं देनी अलजी की चलेगी अगर पंजाम में सरकार नहीं बनी तो कोईर्ट 我निर्ट हो जायें वर्ना ये देश परभादी की तरफ लेके जारे हैं सिर्फ और सिर्फ अपनी फोटो अपने काम बस और कोई काम नहीं ED, CBI, Supreme Court, Election Commission नीतियों किसी की बात नहीं मानते हैं क्या समझ रखा है नो ने देश को ये देश किसी के दाप की चगीर नहीं है ये लोग आ गहें ये लोग डिक्टेक्टरशिप करते हैं ये खरीद लोग इसाथ काम देश में बांद होना चाहिए 1947 में देश आज़ाद हुआ 1947 में देश आज़ाद हुआ हमें वोटर कार्ड मिले हम अपने नेता खुद चुनने लगे लेकिन आज भगस सिंग राजगुरु सकदेव की आत्मा तरप रही होगी कि इस देश में देमोक्रेसी पची नहीं है आज भगस सिंग की आत्मा तरप रही होगी कि इस इस जादी के लिए हमने कुर्बानियां देती ये आजाती है कि विपक्ष को आप परचार ना करने दो विपक्ष को बोटों में इलेक्शन ना लड़ने दो विपक्ष के नेताओं को सीधा उठा के जेल में फैंक दो अगर विपक्ष जीत रहा है तो चंडीगर की तरह आठ वोट केंसर करा कि अपनी मरमर जी का मेयर बनान होगी अर्विन केजरीवाल को तो पकड़ लोगे लेकिन उनकी सोच को गिरफतार कैसे करोगे पूरे देश में रोश फैल गया है कल से के बीजेपी जो है वो देश में टिक्टेटर्शिप लाना चाहती है ये नहीं चाहते अगर दिल्ली में सरकार नहीं बनी तो दिल्ली में सरकार की चलने नहीं देनी अलजी की चलेगी अगर पंजाम में सरकार नहीं बनी तो गुवर्नर तंग करेगा, अगर बंगाल में सरकार नहीं बनी तो गुवर्नर रूल करेगा, अगर केला में सरकार नहीं बनी तो गुवर्नर रूल करेगा, अगर छार खंड में सरकार नहीं बनी हेमांसरेन को गुर्फतार करेंगे, दॉक्टर भीमराओं बेदकर का सर्विधान खत्रे में है। आओ मेरे दोस्तों, 140 क्रोड लोगों को कहता हूँ, आओ कठे हो जाएं, वरना ये देश परबादी की तरफ लेके जा रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी फोटो, अपने काम बस, और कोई काम नहीं, ED, CBI, Supreme Court, और इलक्षन कमिशन, नीती योग किसी की बात नहीं मानते ये, क्या समझ रखा है नोने देश को, इन ये देश किसी के बाप की जगीर नहीं है, इनोने समझ रखा है, ये 26 चनबरी को पंजाब की जाकी निकाल दी, जाकी रिजेक्ट कर दी, हटा दी, अरे भागस सिंग से बड़ी होगे तुम, राजगुरु सुकदेव से बड़ी होगे तुम, करतार सिंग सरापा से बड़ी होगे, लाला लाजपत्राई से बड़ी होगे, आपके यहां कोई, आपका कोई रिष्टेदार जलयां भाले बाग में मारा गया था, ना, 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 अरे अजादी लेक तो ये आगे आज कल के नए अंग्रेज ये नए अंग्रेज आ गए आज आपको सुनके हरानी होगी आज पूरी दुनिया के ख़़ारों में वाशिंटन पोस्ट न्यू यार्क जर्मनी के कई ख़़ार उन्होंने फ्रंट पे पेच्छापा है के भारत में डेमोक्रेसी खत्र में है और ये कह रहे हैं ये वगज्ट कर रहे हैं अब यूक मोदा कर रिया हो हर्याना के नौजवानूं को कह रहे हैं अब यूकरेन चले जाओ यूकरेन चले जाओ जुद्ध में जूँक रहे हैं तो यह दाद्यागरी यह नहीं चलेगी पार्लीमेंट में यही बोलता था अर्विंद केजरीवाल बाहर आएंगे और बहुत बड़े इनकलाव के साथ बाहर आएंगे पूरे देश में लहर फैले के अर्विंद केजरीवाल अर्विंद केजरीवाल एक ब्यक्ति नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक ब्यक्ति नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक सोच है आप सोच को कैदरी कर सकाए जब तक अबके चल बाहर नहीं आते हिसकार कैसे चलेगी तिली की चलाएंगे कानून के मताव की चलाएंगे कोई कनून नहीं कहता कि अगर कोई कोई कि प्लीटिकल वेंड़ेंटा के दीन किसी मुख्य मंतरी को आप जेल में कर दो गें तो वो जे उसको स्टीफा देना करेंगे परचार करेंगे सारे अर्विंद केजरिवाल एक सोच का नाम है तो जो भी परचार करेगा वो अर्विंद केजरिवाल की सोच कही करेगा तो हम एक मैं साथ दिखता था इसका मतलब यह नहीं के मैं अकेला साथ था परोड़ों लाखों और भी केजरिवाल होगा हर विद्वार केजरिवाल होगा हर बलंटियर केजरिवाल होगा कर लेना करांगे जा रहे हैं के पजाद रहे हैं तो एक्साइस पुर्ण से पजाद चला कोई तो इसी जा रहे हैं चाकिया थे अब यहां से पार्टी के ऑफिस की तर मार्च करेंगे शहीद आजम भगज सिंग राजगुरु सुक्देव को शर्दांजली देखे हम उनको याद करेंगे और उनकी उनकी सोच को बचाने के लिए भगज सिंग की सोच यह थी कि मुझे कोई शक नहीं के अजादी मिलेगी जा ना अजादी तो मिलेगी लेकिन मुझे डर इस बात का है कि अजादी के बाद देश कौन से हाथों में अजादा में करीद लो बिधान सवा में करीद लो यह खरीद और फरोकत वाला बाई सब काम देश में बंद होना चाहिए लोक तंतर को बचाना है कौम को कबीलों में मत बांटिये लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये एक बहता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और छीलों में मत बांटिये और एक और एक अरविन के जिरिवाल जी के लिए बोल रहा हूं चार लेने के हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूँ कहने को तो मुर्गे के सर पे वितार होता है